अब मैं आता हूँ वर्तमान परिवेश में जो पढ़ा लिखा वर्ग है, ये तो बाबा साहब के समय ही हमने देखा, उन्होंने एक भाषण दिया था आगरा में कि मुझे मेरे पढ़े लिखे लोगों ने धोखा दिया। आज जैसे कि आप डॉक्टर हैं, आपकी पत्नी भी डॉक्टर हैं और आपके जैसे और भी बहुत सारे लोग हैं जो अच्छे पदों में पहुंच गए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं बाबा साहब का जो मिशन है और बाबा साहब का मिशन सामाजिक न्याय का है, सबको मैत्री करुणा का, लेकिन इतना अच्छा बाबा साहब का रास्ता है, बुद्ध का मार्ग है, उसके बावजूद भी जो पढ़ा लिखा तबका है और जो अच्छे पदों में पहुंच गया, आईएएस, आईपीएस, डॉक्टर, इंजीनियर बन गया है, वो उनकी बात करने से भी डरता है। इसका कारण क्या है?
नहीं, देखो, इसके, इसका कारण ऐसा है, जो पहले तो ये बात बता दूं मैं कि बाबा साहब ने ऐसा क्यों कहा। बाबा साहब को ये लगता था कि मैं रात दिन जिन लोगों के लिए कष्ट कर रहा हूँ, उनकी मुक्ति के लिए लड़ रहा हूँ, उनको ये लगता था मेरा इतना त्याग देख करके ये लोग खुद इतने मोटिवेट हो जाएंगे कि ये मिशनरी बन जाएंगे, ये मिशनरी बन जाएंगे, मेरा व्यक्तिगत काम नहीं, ये मिशनरी बन जाएंगे और मेरे समाज के उत्थान का काम आगे बढ़ाते चलेंगे। पर हुआ यूँ कि ये दो ढाई हज़ार साल ये गुलाम रही हुई कौम है और ये कौम अचानक से सारी चीज़ें नहीं समझती है, ठीक है। और क्या है कि जिन परिस्थितियों में इनका पालन पोषण हुआ है वो सारी हिंदू संस्कृति है, और हिंदू संस्कृति जो बड़े पड़े हैं और, और अज्ञान, मतलब जनरेशन टुगेदर ये लोग गुलाम रहे, अज्ञान में रहे, तो अचानक से ऐसा नहीं होता, अचानक समझ में नहीं आता है। और ये जो पढ़ा लिखा तबका है ये डायरेक्ट फुल टाइम काम करने के लिए मोटिवेट नहीं हुआ, ये तो गलत है। लेकिन ये पढ़ा लिखा तबका समहाउ मिशन को नर्चर करने की कोशिश करता है। पर हुआ यूँ है कि जो फील्ड में जो फुल टाइम काम करने वाले लोग हैं वो भी पूरी तरह से ईमानदार नहीं रहे, सिद्ध नहीं हुए। चंद अगर अपवाद हम छोड़ दे, कांशीराम जैसे और भी कोई त्याग किए हुए लोग होंगे, इनका उदाहरण छोड़े तो फील्ड में फुल टाइम काम करने वाला बंदा जो हो, या पॉलिटिकल हो, रिलीजियस हो, कोई भी फील्ड में हो, तो उसका त्याग दृष्टि बराबर नहीं है। देखो, उपासक होता है, बुद्ध के धम्म को भी उपासक ने अपने घर से ही नर्चर किया, घर से ही केटर किया, वो तो करता है। आपकी जो सारी मूवमेंट चलती है अलग अलग फील्ड में, उसको उसका जो असली सोर्स ऑफ इकोनॉमी और एनर्जी है तो वो ये यही पढ़ा लिखा तबका है। हाँ, तो उसका योगदान एकदम नगण्य है ऐसा नहीं कह सकते, लेकिन फुल टाइमर के रूप में वो ज़रूर नहीं आया। अगर वो फुल टाइम कर फुल टाइमर के रूप में आता अच्छी मात्रा में तो शायद चित्र अलग होता।
जिस प्रकार से आपने बात बताया कि आपने बिल्कुल पक्ष रखा कि जो पढ़ा लिखा वर्ग है उसने बिल्कुल बाबा साहब को धोखा सारे लोगों ने नहीं दिया, आपकी बात से मैं पूरी तरीके से सहमत हूँ। लेकिन महाराष्ट्र से आप बिलोंग करते हैं, कहीं ना कहीं ये भी आपके अंदर शायद एक असर होगा जिसके आपके घर का परिवार का परिवेश भी होगा कि वो परिवार में तथागत गौतम बुद्ध या बाबा साहब के विचारों को आपके माता-पिता मानते होंगे, शायद वही कारण है कि आप भी आज अच्छे पद में जाने के बावजूद भी अपने महापुरुषों को नहीं भूले हैं। क्या मैं ये सही कह रहा हूँ?
नहीं, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। हर कोई इतना चिंतनशील नहीं होता। देखो क्या है कि आदमी के बुनियादी सोच में अंतर आने के लिए जनरेशन जाने पड़ते हैं। अब मैं वही बात बोल रहा था कि बुद्ध के उगम के बाद बुद्ध का पूर्णतः प्रभाव भारतीय समाज पे आने के लिए कितने साल लगे थे, तो कई जानकार लोग, इतिहासकार लोग इसका आंसर देते हैं तकरीबन 500 साल लगे थे बुद्ध के उगम के बाद। अगर हम हमारे मूवमेंट की अगर बात करते हैं तो हम फुले पे स्टार्ट हुए हैं, है ना, महात्मा ज्योतिबा फुले के साथ हम स्टार्ट हुए हैं, तो 200 सवा दो सौ साल या 250 साल तक मान सकते हैं। तो अभी हमारा पड़ाव, अगर आप कहेंगे कि डॉक्टर साहब इतना सारा चल रहा है यहाँ वहाँ बिखराव, अभी क्या है कि पर पर जागृति चल रही है, भले ही वो बिखराव में हो, ठीक है, वो अज्ञान की वजह से हो, एक दूसरे के प्रति संबंध अच्छे नहीं होने से हो, या एक दूसरे की बात नहीं मानने से हो, हम आधे बने हैं, हम कच्चे बने हैं, इसमें और थोड़ा टाइम लगेगा।
अच्छा, आपने जो इस जो बातें बताई उसी बात को मैं जोड़ते हुए अब मैं राजनीतिक मामले पे जाता हूँ कि सामाजिक क्रांति का जो काम है वो चल रहा है, लेकिन जो राजनीतिक जो हमारी स्थिति है, राजनीतिक राजकाज में हमारे लोगों का प्रतिनिधित्व, वो तो बाबा साहब ने पूना पैक्ट के माध्यम से लोगों को आरक्षण दिया, आरक्षित सीटों से चुन के जाने का पर्याप्त प्रतिनिधित्व वहाँ पहुँचता है लोकसभा में, विधानसभाओं में, राज्यसभा में भी। लेकिन जब बहुजन समाज या बहुजन समाज के हकों की जब बात आती है तो ये जो सांसद होते हैं, विधायक होते हैं, वो अपनी आवाज़ को बुलंद नहीं करते हैं। उसके पीछे क्या कारण है कि वो जिसके कारण वहाँ पहुँचे हैं उन्हें भूल जाते हैं?
नहीं, उसमें देखो पुणे पैक्ट तो बाबा साहब का ओरिजिनल तो सिद्धांत नहीं था। बाबा साहब चाहते थे कि सेपरेट सेटलमेंट का इशू था, तो पूना पैक्ट बाबा साहब के मन के विरुद्ध हुआ है। अब तब वो जाते, तब जो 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 बातें हुई है उसको हम अभी यहाँ डिस्कस नहीं कर पाएंगे, पर ब्रीफली अगर हम बाबा साहब के उस भाषण पे जाते हैं, संविधान जब 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को बाबा साहब ने सुपुर्द किया था, देश को अर्पण किया था, तो बाबा साहब ने जो बातें कही थी कि संविधान मैंने दिया है, संविधान के थ्रू मैंने पॉलिटिकल डेमोक्रेसी देने की कोशिश करी है, लेकिन अगर ये political democracy socio economical democracy में जितने जल्दी हो सके वो तब्दील करनी पड़ेगी। अगर वो तब्दील नहीं कर पाए आप तो आपको बहुत बड़ा ख़तरा है। ये पॉलिटिकल डेमोक्रेसी ख़त्म होने का बहुत ज़्यादा ख़तरा है, क्योंकि देखो क्या है कि समाज विभाजित समाज है। दो ढाई हज़ार साल से आपका अगर समाज विभाजित है भाई समाज कैसे बनता है? समाज एक दूसरे के व्यवहार से बनता है। मैंने उनको क्या दिया और उनने मेरे को क्या दिया, इसको बाबा साहब कहते हैं सोशिएटल ऑस्मोसिस, मतलब एक दूसरे का एक्सचेंज चलता है, उससे समाज बनता है। अब यहाँ तो समाज में कहाँ इस एक माले पे ये है तो वो दूसरे माले पे जा ही नहीं सकता। तो क्या कास्ट सिस्टम सबसे बड़ा उसमें हर्डल है। और आप देखिए कि यहाँ सोशल डेमोक्रेसी कितनी बनी है, जो गरीब है गरीब है, जो अमीर है भयंकर अमीर है।
नहीं, अमीर होते जा रहा है।
हाँ, तो सोशल डेमोक्रेसी नहीं है, इकोनॉमिकल डेमोक्रेसी भी नहीं है। तो यही खतरा बाबा साहब ने तब डिक्लेयर किया था, अभी जाके आपको दिख रहा है।
जी जी।
और दूसरी बात, आपने जो पॉलिटिकल बात कही, देखो पॉलिटिक्स मैंने जैसे कहा कि अंग्रेजी में कहावत है कि politics is a symptom, it is not a disease.
अच्छा, बीमारी नहीं है,
हाँ, वो बीमारी नहीं, वो लक्षण है।
लक्षण
जैसे फिर आप अगर इतिहास में आप जाओगे कि बुद्ध की सामाजिक क्रांति के बाद मौर्य शूद्र के रूप में राज्य क्रांति आई, तो उसके पीछे ज़मीन में क्या हुआ था? ज़मीन में सामाजिक क्रांति थी, इसकी बुनियाद और जड़ें।
सामाजिक क्रांति।
उसी तरह से शिवाजी महाराज के इसको भी ये बोलते हैं कि संत साधुओं की जो सामाजिक क्रांति हुई उस टाइम पे, तो वो शिव क्रांति का, शिव क्रांति का बैकग्राउंड था। विशेष करके तुकाराम महाराज की जो सामाजिक क्रांति है, बाकी उनके साथ बहुत संतों ने काम किया। तो एक सामाजिक बैकग्राउंड शिव क्रांति, राजकीय क्रांति के लिए बैकग्राउंड उसमें काम किया। तो ये social social revolution is followed by a political revolution. तो राजनीति ऐसा फल है जो पौधा लगाने के बाद उसका पेड़ बनता है और पाँच साल या छः साल में जो भी उसका मैच्योरिटी पीरियड है उसके बाद ही उसको फल आएगा, उसके पहले कैसे आएगा? तो आपका अभी सोशल रिवॉल्यूशन हुआ नहीं है, it is partially, it is in process. वो जब पोख्त रूप से आएगा तो ये सब आपको एक जान दिखेगा और इसका राजनीतिक फल आएगा जो खाने लायक होगा, जो टिकेगा भी। तो वो तरीका है। अब यहाँ पर क्या है, लोग अपने समझते ही नहीं, ऊट सूट ऊट सूट राजनीतिक बात करते हैं।
जी जी,
मैं, मैं हाँ, सबको नेता बनना है।
सबको नेता बनना है।
वो तो मराठी में कहा होता है, अर्ध्या अर्ध्या हळकुंडानं पिवळं व्हायचं, ठीक है, अर्ध्या हळकुंड मतलब मुझे दिखा तो मुझे लगेगा कि मैं नेता बन जाऊंगा, ऐसा है।
मतलब अच्छा।
और कांशीराम साहब ने भी जो आंदोलन चालू किया था, सामाजिक आंदोलन चालू किया था उन्होंने बेसिकली, फिर वो पॉलिटिकल के लिए गए, फिर उसके उनके रहते हुए ही वो सामाजिक जो बामसेफ का काम था वो कट डाउन हो गया। तो आप देखिए कि वो, वो राज, राजनीतिक आंदोलन भी अभी दिक्कत में है कांशीराम साहब का भी, क्योंकि उसकी सामाजिक जड़ें जो है वो कमज़ोर हो गई।
जड़ें कमजोर हो
अगर हमारी सामाजिक जड़ें चालू ही रहता काम, वो बामसेफ का कार्यकर्ता जो, जो एम्प्लॉई था, जो बाबा साहब के आंदोलन की वजह से नौकरी पानी में गया था, वो सैटरडे संडे घूमता था समाज में। तो हमें हमें अपने महापुरुषों के विचारों को इस भारत की भूमि में पुनश्च उसको रोपना पड़ेगा और उसका फल आने के लिए हमें सतत, सातत्य से काम करना पड़ेगा।
आपने जो बातें कही उसका बिल्कुल सारांश यही है कि सामाजिक क्रांति सबसे महत्वपूर्ण है। सामाजिक क्रांति अगर नहीं होगी तो राजनीतिक क्रांति कभी हो ही नहीं सकती है।
राजनीतिक राजनीतिक क्रांति बाई प्रोडक्ट है, इट्स अ बाई प्रोडक्ट.
जी जी।
आपका समाज अगर, आपका समाज अगर सुदृढ़, और जैसे बाबा साहब बोलते थे कि एक समाज में अगर दस डॉक्टर, दस वकील और इस तरह के लोग रहेंगे तो उस समाज की तरफ न, मतलब वक्र दृष्टि करने के किसी की हिम्मत नहीं बनेगी। तो वही है, हमें सामाजिक क्रांति, सामाजिक आंदोलन पे ज़्यादा फोकस रखना चाहिए। हमारा समाज जिस तरह से जागरूक होगा उस तरह से धीरे-धीरे क्रांति आएगी।
अ, सर मैं आपसे, आपके माध्यम से जो हमारा ये वीडियो देख रहे हैं और जो यदि आईएएस, आईपीएस या अधिकारी होंगे जो बड़े पदों पे पहुँचे हैं और जो हमारे युवा हैं, उनके लिए अंत में क्या संदेश देना चाहते हैं जिसके, जिस वजह से वे बाबा साहब के मिशन में आए और बाबा साहब के मिशन के लिए अपना अमूल्य समय दें?
नहीं, मैं फिर यही कहूँगा कि पहले तो हमें जो समाज में जो लोग एक्टिव होकर काम कर रहे हैं उनको आंदोलन को साइंटिफिक तरीके से समझना पड़ेगा। अब ज, अब क्या है कि तुम बोलते हो, मुझे भी कई लोग बोलते हैं कि डॉक्टर साहब हम बहुत दिनों से काम कर रहे हैं, कुछ हो ही नहीं रहा है। अब देखो, ये तो समंदर में एक लोटा पानी डालने जैसा है। मैंने जैसे कहा कि बुद्ध की, बुद्ध ने जो शुरुआत की इस देश को, समाज को बनाने की, उसके कितने दिनों बाद बुद्ध के विचारों का प्रभाव इस भूमि पर दिखने लगा। तो पाँच सौ साल का पीरियड है, आपको भी उसी तरह से जाना पड़ेगा और आपको इसको समझ के काम करना पड़ेगा। और जो यूथ है उनको ये चीज़ें अच्छे से समझनी पड़ेगी और आपको त्याग देना पड़ेगा। आपका मूवमेंट ऐसा है कि नदी के बीच धार में उल्टी धारा से तैरने, तैरने वाली बात है। आपको उतना शीलवान होना पड़ेगा, उतना दृष्टिवान होना पड़ेगा, उतना त्याग करना पड़ेगा। और ये आपका जो है बिल्डिंग अगर आपको बनानी है तो आपको फाउंडेशन में योगदान देना ही पड़ेगा। आप सीधे जाके सीढ़ी चढ़ के ऊपर नहीं जाके बैठ सकते हैं।
नहीं, मैं आपसे चाहता हूँ, आपने जो बात बताई वो तो ठीक है, लेकिन जो हमारा जो प- पढ़ा लिखा और जो अच्छे पदों पे पहुँच गया है समाज में और एक प्रभावशाली व्यक्तित्व होता है, यदि कोई डॉक्टर, यदि आप कोई बात बता रहे हैं तो आपकी बात को एक जो अशिक्षित व्यक्ति है वो थोड़ा ज़्यादा ध्यान से सुनता है, या फिर एक बेरोज़गार यूथ जो है भले ही पढ़ा लिखा है लेकिन यदि वो कोई बात बताता है तो उसका उतना प्रभाव नहीं पड़ता है। तो आपके जैसे पढ़े लिखे और जो अच्छे पदों पे हैं, जिन्होंने एक अच्छा मुकाम पाया है, वो इस मूवमेंट में आना चाहिए, उसके लिए उन्हें प्रेरित करने के लिए आप अपने थोड़े से दो शब्द कहें।
हाँ, उनको प्रेरित करने के लिए यही है, डॉक्टर लोग हमारा उदाहरण ले सकते हैं। अभी मुंबई सॉरी औरंगाबाद में जागतिक धम्म परिषद हुई, डॉक्टर हर्षदीप कामले ने उसको मेंटर किया, सारा मोटिवेट किया। डॉक्टर हर्षदीप कामले आईएएस ऑफिसर है, तो सारे मैं तो वहाँ भी चौका में बोल रहा था कि सारे ऑफिसर्स को और सारे अम्बेडकराइट मूवमेंट के बेनिफिशरीज को सबको ये ये चीज़ देखना चाहिए, ध्यान में लाना चाहिए। और वो तो आपको आपको देना है समाज का, और आपको देना चाहिए। इन लोग को आगे आके ऐसा काम करना पड़ेगा और धीरे धीरे आएंगे ये लोग। अभी काफ़ी अंतर पड़ रहा है, इनको थोड़ा असुरक्षित लग रहा है, तो वो आ भी जाएंगे और काम करना ही पड़ेगा, करेंगे भी काम। और अभी अभी काफ़ी एक्टिविज्म तो काफ़ी बढ़ा है, भले आपको बिखराव लग रहा है, लेकिन ये बिखराव भी कुछ दिन चलेगा और इसका एक जोड़ होगा और इसका परिणाम भी आएगा। और मैं पुनश्च कहूँगा कि भारत बुद्धमय ही बनेगा।
चलिए धन्यवाद सर, आपने अपना अमूल्य समय दिया, उसके लिए जय भीम।
आप देख रहे हैं WE Love BABA SAHEB channel को सब्सक्राइब करना और घंटी बजाना ना भूलिए।